RD SHARMA SOLUTION देख रहे हैं, CLASS 12 है ये, Chapter 9, Continuity, एक्सरसाइज है 9.2। Find the points of discontinuity if any of the following function this. X जो दो है वो पॉइंट ऑफ कंटेंशन है और इसमें एफ एक्स अगर x बराबर दो नहीं है, यानी कि जब हम x दो लेंगे और उसके अलावा कोई और वैल्यू लेंगे जब x दो नहीं है तो हम इस फंक्शन का यूज करेंगे। लेकिन x बराबर दो पे, यानी कि ऐसा अगर हम करें f2, ये 16 वैल्यू दी हुई है, तो अगर आप इसकी Continuity डिस्कस करना चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रहे कि ये जो फंक्शन है इसमें ऊपर देखिए x की पावर फोर माइनस सिक्सटीन, ये क्या है, कॉन्टिन्यूस है क्योंकि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है। इसके नीचे अगर हम x माइनस टू देखें तो ये भी आपका क्या है, कॉन्टिन्यूस है एवरीवेयर, हर जगह कॉन्टिन्यूस है। लेकिन हम इसको थोड़ा सा आसान कर सकते हैं। आसान कैसे करेंगे, क्योंकि left hand limit right hand limit निकालना है हमें, और उसके बाद हम देखेंगे कि दोनों को वैल्यू सेम आ रही है और क्या इस फंक्शन की वैल्यू उससे मैच करती है। अगर ऐसा होता है तो हम कह सकते हैं कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है या डिसकॉन्टिन्यूस है दो पे। तो इसको देखिएगा, पहले मैं इसको रिजॉल्व करता हूँ फिर मैं L H L R H L पे लाता हूँ। ये है x की पावर फोर और ये है माइनस टू की पावर फोर, नीचे x माइनस टू है। इसको आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर का whole square minus two square का होल स्क्वायर, ऊपर ही ऊपर का कर रहा हूं अभी। तो ये x की पावर, ये a, a square minus b square है, तो a minus b a plus b, x square minus two square और x square plus two square. इसको फिर से a square minus b square का फॉर्मूला लगाते हैं, ये बनेगा x minus two x plus two, x square ये है प्लस टू स्क्वायर यानी कि फोर, नीचे क्या था इसको ले आइए यहाँ पे, ये है x माइनस टू, इन दोनों को कैंसिल कर दीजिए, तो फाइनल बनता है x plus two x square plus four. तो ये आपका है क्या, ये पॉलिनोमियल है, और आप जानते हैं कि जो पॉलिनोमियल होता है वो हमेशा कॉन्टिन्यूस होता है हर जगह पे। Left hand side left right hand side limit निकाल लेते हैं। तो एल एच एल के लिए क्या करेंगे आप और आर एच एल के लिए क्या करेंगे आप, पॉइंट क्या है x बराबर दो, तो x को आप टू माइनस एच कर दीजिए यहाँ पर, इस जगह टू प्लस एच कर दीजिए, इसमें रखना है आपको फाइनली। तो ये हो गया two minus h plus two और टू माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस आपका फोर, यहाँ पर बन गया आपका, इसकी जगह टू प्लस एच डालेंगे तो टू प्लस एच यहाँ पर प्लस टू और टू प्लस एच का होल स्क्वायर प्लस फोर। अब या तो यहाँ एच अपने आप डाल दीजिए, जीरो डाल दीजिए यहीं पे, या थोड़ा आगे होके डाल दीजिए, फर्क नहीं पड़ता। तो ये आपका एच जीरो है, यानी टू टू ज़ा फोर हो गया ये, ये एच जीरो है, टू टू ज़ा फोर और four plus four eight, eight four ज़ा थर्टी टू। यहाँ पर भी इसको जीरो कर दीजिए। मैं limit h tends to zero लगा रहा हूँ दोनों जगह पे, टू प्लस टू फोर हो गया, सेम चीज़ यहाँ कर दीजिए, ये जीरो है तो फोर प्लस फोर एट, तो यहाँ भी बत्तीस आ गया, दोनों जगह आपका थर्टी टू थर्टी टू आ गया। लेकिन L H L R H L में कोई दिक्कत नहीं है तो बराबर आ रहे हैं, लेकिन इस इस फंक्शन की वैल्यू इस टू पे, ये तो सोलह है तो ये तीनों बराबर नहीं है। इसका मतलब अगर हम डिसकंटिन्यूटी Continuity और डिसकंटिन्यूटी की बात करें तो x बराबर दो पे ये डिसकंटिन्यूअस है, ये ध्यान रखिएगा। Find the points of discontinuity if any of the following function. ये x अगर जीरो से कम है तो ये लेंगे, x zero से बड़ा है तो ये लेंगे, और x बराबर है जीरो से तो भी यही लेंगे। तो इसके लिए भी यही आप डिस्कशन यही है कि आपका ये साइन x है, साइन x कॉन्टिन्यूस होता है हर जगह पे, ये x नीचे y बराबर x, ये हर जगह होता है कॉन्टिन्यूस, है ना। बस ये अगर इसको f x by g x कहें तो f x by g x question के हिसाब से ये कॉन्टिन्यूस हो गया। बस ध्यान रहे कि x जीरो नहीं होना चाहिए। दूसरा ले लीजिए टू एक्स प्लस थ्री, ये तो सीधे के सीधे आपका पॉलिनोमियल फंक्शन है वन डिग्री का, ये कॉन्टिन्यूस होगा आपका, राइट। तो यहाँ तक तो बात आप क्लियर लिख देंगे कि भाई हमको पता है कि ये कॉन्टिन्यूस क्या है क्या नहीं है, और उसके बाद बता देंगे कि भाई जो जो हमने सीखा हुआ है वो यहाँ लिख देंगे। उसके बाद L H L R H L में चले जाइए। ये जीरो माइनस एच अगर आप यहाँ एक्स बराबर जीरो है, इसके इधर आप जब जाएंगे तो जीरो माइनस एच रखेंगे, यहाँ जाएंगे तो जीरो प्लस एच रखेंगे, और किस में रखना है क्योंकि एक्स लेस देन जीरो पे ये यूज करना है, तो साइन जीरो माइनस एच यानी कि माइनस एच रखना है, sine minus h by minus h. यहाँ क्या रखेंगे, इसमें रख दीजिए, इसकी जगह h, two h plus three, तो sine minus theta minus sine theta होता है, ये हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, और इसको हटा दीजिए, ये टू एच प्लस थ्री चल रहा है। अब limit h tends to zero दोनों जगह लगा दीजिए, sine theta by theta one होता है जी, यहाँ पर आप जीरो लगा दीजिए तो ये आपका तीन आएगा। एल एच एल और आर एच एल आपस में मीट नहीं कर रहे हैं, ये दोनों बराबर नहीं है, पहली चीज़। दूसरा क्या है कि इसकी जो वैल्यू है एक्स, अगर मैं यहाँ पर लिखूं एफ जीरो तो मुझे ये यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि बराबरी का साइन यहाँ पर है, तो two x plus three zero डाल देता हूँ यहाँ पर, ये भी थ्री आ रहा है, ये थ्री है, ये थ्री है, लेकिन ये तो वन है। इसका मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है एक्स जीरो पे। Find the points of discontinuity if any of the following function f x. तो x जब जीरो नहीं है, x जब जीरो है तब तो फोर है, x जब जीरो नहीं है तब क्या करेंगे? क्योंकि पहली चीज तो आपको ये बताना है, देखिए साइन थ्री एक्स ये साइन फंक्शन है, ये कॉन्टिन्यूस होता है हर जगह। x ये आपका y बराबर x, या ये कहें कि ये स्ट्रेट लाइन फंक्शन है, इस तरीके से जो भी आप इस पे कह सकते हैं कि भाई ये फर्स्ट ऑर्डर पॉलिनोमियल है, तो अगर p बाई क्यू फॉर्म है तो इसका मतलब ये कॉन्टिन्यूस है। ओके, फोर तो खैर कॉन्टिन्यूस है ही क्योंकि ये कांस्टेंट फंक्शन है, ये दोनों हो गया। अब आप इसकी Continuity चेक कर लीजिए जीरो पे, तो जीरो माइनस एच यहाँ रख देंगे यानी कि माइनस एच रख देंगे, यहाँ जीरो प्लस एच रख देंगे यानी कि एच रख देंगे, और रखना किसमें है, इस साइन एक्स बाय एक्स में रखना है, sine three x by x में, तो sine three into minus h by minus h, यहाँ हो गया sine three into h by h, तो ये हो जाएगा minus sine minus sine three h by minus h, क्योंकि sine minus theta minus sine theta होता है, माइनस माइनस कैंसिल कर दीजिए। यहाँ भी sine three h by h है, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करिए, यहाँ से थ्री से मल्टीप्लाई करिए, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करिए, यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करिए, ये साइन थीटा बाय थीटा, ये साइन थीटा बाय थीटा, इसमें लिमिट लगा दीजिए, limit h tends to zero, तो क्या बना, ये थ्री ये थ्री है ना, तो तीन और तीन आ गया, इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो आपकी मैच कर रही है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फंक्शन की वैल्यू जीरो पे ये चार है, इससे भी मैच नहीं करती, इससे भी मैच नहीं करती है, तो इसका मतलब इस जीरो पे ये कॉन्टिन्यूस नहीं है, डिसकॉन्टिन्यूस है। Find the points of discontinuity if any of the following function. तो एफ एक्स दिया हुआ है आपका sine x by x plus cos x और कांस्टेंट दिया हुआ है। पहली चीज तो ये साइन एक्स जो होता है आपका कॉन्टिन्यूस, क्योंकि ये साइन फंक्शन है, कॉस फंक्शन, ये कॉन्टिन्यूस होते हैं हर जगह पे। आपका जो y बराबर x है ये फर्स्ट ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर जिसे हम पॉलिनोमियल कह सकते हैं, ये कॉन्टिन्यूस होता है। ये p बाई क्यू फॉर्म है, ये कॉन्टिन्यूस होगा, बस ये q zero नहीं होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप इसको एफ एक्स माने और जी एक्स को आप कॉस एक्स माने, कॉस एक्स भी हर जगह पे होता है जैसे मैंने अभी बताया, एफ एक्स और जी एक्स माने, इनको जोड़ दीजिए तो भी कॉन्टिन्यूस होगा, क्योंकि प्रॉपर्टी है कि एफ और जी अलग अलग कॉन्टिन्यूस है, तो f plus g, f minus g, f by g, one by f, one by g, alpha into f, alpha into g, ये सारे के सारे कॉन्टिन्यूस होते हैं।
ये तो कॉन्टिन्यूस हो गया। इसके बाद पाँच हो गया, ये तो कांस्टेंट फंक्शन है। कांस्टेंट फंक्शन का मतलब क्या है कि भाई आ, हमेशा कांस्टेंट फंक्शन का मतलब होता है एक सीधी रेखा जो एक्स एक्सिस से पैरेलल है। ओके, तो यहाँ तक तो हमारा हो गया। ये तो आप खैर ये सब चर्चा करेंगे, यहाँ पे ये सब लिखना है आपको। इसकी Continuity चेक करनी है तो x बराबर जीरो पे तो आपका पाँच दिया ही हुआ है, यानी कि एफ जीरो पाँच वैल्यू दी हुई है। Left hand limit right hand limit निकालेंगे तो यहाँ पर हम रख देंगे जीरो माइनस एच यानी कि माइनस एच, यहाँ पे जीरो प्लस एच यानी कि एच, ऐसे रख देंगे इसमें, है ना। तो यहाँ पर आ जाते हैं sine minus h by minus h plus cos minus h, और यहाँ पर क्या लिखेंगे sine h by h plus cos h, ये हो गया। जो sine minus theta minus sine theta होता है तो ये minus sine h by minus h हो गया, और cos minus theta plus cos theta होता है तो इसको हटा दीजिए, sine h by h plus cos h. आप देखिए ये बिल्कुल सेम है, दोनों के दोनों बिल्कुल सेम जैसे लग रहे हैं ना। Limit h tends to zero लगा दीजिए, जो एक वैल्यू आएगी वो दूसरी की आ जाएगी। लिमिट लगाएंगे साइन एच बाय एच पे तो ये तो वन होता है, कॉस जीरो होता है वन, तो इसका मतलब ये आ गया टू, ये भी आपका टू हो गया, है ना। तो ये दोनों बराबर हो गए। लेकिन जो फंक्शन की वैल्यू है जीरो पे वो क्या होती है, वो यहाँ पर होती नहीं है, ये दी हुई है पाँच, ये क्या हुआ जी, बराबर नहीं है, x बराबर जीरो पे डिसकॉन्टिन्यूस होंगे। देखिए इंडिविजुअली ये सारे फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, ये हमको दिख रहा है, ये हमने पढ़ा भी है, लेकिन जब ये कॉम्बिनेशन होता है और सवाल में कुछ इस तरीके से दिया जाता है कि ये बताइए जी ये सब तो ठीक है, इस पांच यहां पर पांच हो जाएगा, यहीं पर डिसकंटिन्यूटी बन जाती है आपकी। Find the points of discontinuity if any of the following. यहां पर डिसकंटिन्यूटी चेक करेंगे तो इसमें भी इसी तरीके का है, बस एक इसमें इन्होंने टेन इनवर्स एक्स डाल दिया हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो टेन एक्स, टेन एक्स ये कॉन्टिन्यूस होता है एक डोमेन में, ध्यान रखिएगा, है ना, इसका एक डोमेन है, pi by two minus pi by two एक डोमेन है इसका। तो आप इसके लिए तो x की power four x cube two x square के लिए तो सीधा कह सकते हैं कि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये हर जगह कॉन्टिन्यूस होगा। टेन है आपका, ये तो कांस्टेंट फंक्शन है, ये भी कॉन्टिन्यूस होता है हर जगह पे, जैसे मैंने अभी बताया एक्स एक्सिस की पैरेलल चीज है। लेकिन जब आप टेन इनवर्स पे आते हैं तो ये कॉन्टिन्यूस तो होता है, लेकिन इसकी एक परिधि है, इसका डोमेन है। अगर आप मुझे इसका डोमेन बताएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा।
यहाँ तक तो ठीक हो गया, आप ये ज़रूर बताएंगे कि भाई देखिए अगर ये कॉन्टिन्यूस है, ये कॉन्टिन्यूस है, this divided by this is continuous, तो अगर ये कॉन्टिन्यूस होगा तो tan inverse x not equal to zero होना चाहिए बस, क्योंकि ये जीरो हो गया नीचे तो ये Continuity की बात ही नहीं रहेगी। किसी चीज़ को जीरो से डिवाइड आप कैसे करो, नहीं हो सकता ना। तो x not equal to zero पे इन्होंने बिल्कुल सही चीज़ दी है। और अब आपको इसकी Continuity और डिसकंटिन्यूटी चेक करनी है, तो बस x आपका जीरो है, ये आपका दस हो गया, नहीं एफ जीरो दस है। तो अब एल एच एल और आर एच एल निकालेंगे, देखेंगे क्या वो दस के बराबर आता है कि नहीं आता है। ओके, तो एल एच एल पे जाता हूं मैं, यहाँ पर हमको जीरो माइनस एच रखना है, यहाँ हम x बराबर जीरो प्लस एच लेंगे। तो आ जाइए यहाँ पर x की पावर फोर यानी कि माइनस एच, ये माइनस एच ही है एक तरीके से, ये एच है, माइनस एच की तो power four plus minus h की power cube plus two into minus h की पावर स्क्वायर। नीचे आपका है टेन इनवर्स और माइनस एच, यही है ना। ओके, अब इसमें इस इधर भी करेंगे, अब ये भी बताता हूँ आपको, वो यही बता दूंगा मैं आपको, पहले ये बता देता हूँ आपको। तो एच की पावर फोर, तो एच की पावर फोर हो गया, और ये माइनस एच क्यूब तो माइनस एच क्यूब हो गया, ये आपका प्लस टू एच स्क्वायर हो गया, ऊपर तो ये आ गया जी, है ना। ये क्या है, टू एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये तो ये आ गया। अब इसमें आप कुछ भी रखिए नीचे, tan inverse, tan inverse minus h है, अब इसका हम कुछ भी करते रहें, अभी इसको जरा छोड़ दीजिए। उसका कारण क्या है कि अगर हम इस जगह पे एच स्क्वायर कॉमन ले लें तो अभी को, कोई काम बनेगा नहीं, कुछ भी ले लें, एच तो ऊपर है ही। तो नीचे का आप देखें ना देखें, पहले यहाँ पर जीरो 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 ये कुछ भी कर लीजिए, एच कॉमन भी ले लीजिए तो जीरो ही आएगा, इसका कुछ बनेगा नहीं। सेम चीज़ यहाँ पर होगी आर एच एल में भी बिल्कुल, क्योंकि यहाँ माइनस एच है यहाँ प्लस एच है, कुछ भी करते रहिए। बट दिक्कत ये है कि अगर इसमें भी आप देखेंगे और मैं यहाँ पर एच रखूँ तो एच की पावर फोर, ऊपर वाला बता रहा हूँ, यहाँ वाला एच की power four plus h cube और यहाँ पर इस जगह पे प्लस प्लस आपका जो भी टू एच स्क्वायर है, तो एच को जब जीरो रखेंगे तो यहाँ भी जीरो आएगा, ऊपर यहाँ भी जीरो आएगा, तो दोनों जगह पे आपका जीरो आएगा। पहली चीज जीरो तो आ गया, लेकिन इस फंक्शन की वैल्यू तो इस पे टेन होती है, यहाँ जीरो है, इसका मतलब ये है ये डिसकॉन्टिन्यूस है एक्स बराबर जीरो पे। इसी तरीके से यहाँ आपकी अलग अलग फंक्शन की डिसकंटिन्यूटी कह रहे हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि डिसकंटिन्यूटी पर आप ये जरूर चेक करेंगे कि कौन से फंक्शन दिए हुए हैं।
पहली चीज़ ये है कि e की पावर x ये कॉन्टिन्यूस होता है, e की पावर x माइनस कॉन्टिन्यूस होता है हर जगह पे। Log x आपका कॉन्टिन्यूस होता है, log कोई भी ले लीजिए, जैसे वन प्लस टू एक्स दिया हुआ है, वन प्लस टू एक्स अपने आप में होता है। Log x अगर log थीटा कहें या log k कहें वो कॉन्टिन्यूस होता है, दोनों को डिवाइड कर दे तो वो कॉन्टिन्यूस होगा हर जगह पे। ऐसे सेवन दिया हुआ है, कांस्टेंट है, ये आपका कॉन्टिन्यूस है हर जगह पे, है ना। तो बस इसकी लिमिट लगा दीजिए और चेक कर लीजिए क्या ये सात के बराबर आता है कि नहीं आता है। तो zero minus h zero plus h करके आपको करना है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि यहीं पे आपको एक सोल्यूशन मिल जाएगा। हम डायरेक्ट लिमिट लगाएंगे इसमें, limit x tends to zero direct लगा रहा हूं मैं, है ना। कैसे, e की पावर x माइनस वन है, अब हम जानते हैं e की power x minus one by x, अगर limit x tends to zero लगाएंगे तो ये वन होता है, तो इसके नीचे x अपने आप जोड़ दीजिए, x ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए, नीचे लाइए, ये लॉग है, e नहीं लिख रहा हूं मैं, वन प्लस टू एक्स है। हम ये भी जानते हैं कि लॉग वन प्लस के या one plus theta by theta, इसका limit theta tends to zero करेंगे तो ये आपका वन हो जाएगा। तो हमको नीचे टू एक्स चाहिए, तो ऊपर भी टू एक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ओके, अब आप लिमिट लगा दीजिए सीधा, एक्स टेंड्स टू जीरो इस पे, एक्स टेंड्स टू जीरो इस पे। ये बताया मैंने वन, ये बताया मैंने वन, वन वन हो गया, इसको हटा दीजिए, एक्स से एक्स काट दीजिए, वन बाई टू आ गया आपका। तो ये तो आपका लिमिट आया है। L H L R H L करेंगे तो कुछ इसी तरीके से आएगा, दोनों बराबर आने वाले हैं, बता दूं मैं आपको। लेकिन यहां पर तो सेवन है, यानी कि एफ जीरो आपका सेवन है, जो कि हाफ के साथ मैच नहीं करता है। इसका मतलब कि ये डिसकॉन्टिन्यूस है x बराबर जीरो पे। Find the points of discontinuity. अब इसमें मॉड्यूलस भी है, बाकी यहाँ पर आप देख ही रहे हैं कि पॉलिनोमियल है, लेकिन इसको हम करते हैं अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।